कि नमस्ते दोस्तों मेडिसिनले किंडम में आप लोगा फिर से एक बार बहुत-बहुत सवगत है और मैं हाजिर हूं इस नई वीडियो के साथ वीडियो में बात करेंगे इयर इंफेक्शन के बारे में कान में अभी जो है इस समय में बहुत जादा आपको पता होगा और आप से जो है वाइट लिक्विड निकलना जिसको हम लोग कान का बहना भी बोलते हैं इस तरह का समस्या जरूर से आपको देखने को मिलेगा इस समय में और अभी जो है बहुत ज्यादा यह समस्या फैल रहा है बहुत तेजी से घर घर में इस तरह का समस्या देखने को मिल रहा ह चाहेँगे आज जो है उसके उपर ही कुछ États है कि कृट्य मेडिसेंस है जो की गर के उपर बात करेंगे तो विडियों में अनटक बने रहेगा तो अभी जो है सब से मेडिसीन और सबसे ओर मेडिसीन में से एक है ऐजित्रोमाइसिन तरह का कोई भी समस्स्या देखने को मिल रहा है तो देख सकते हैं ये एजित्रो माइसीन है एजित्रल के नाम से और भी अलग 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 नामों से जो है एजित्रो माइसीन 200 mg 500 mg का टेबलेट आपको मिल जाएगा किसी भी medical store पे तो जो एडल्ट है उसके लिए सुबह साम आपको लेना है 500 mg ओडी लेने से अच्छा है कि आप 200 mg जो सुबह साम लें जैसे यह है तो देख सकते हैं यह माइक्रो का डोलो जैस्पीव आपको अच्छा मेडिसिन आप कर सकते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं यह है पेंटोपरा जोल टेबलेट जो की गैस की दवा है आपको लेना है साथ में क्योंकि गर्मी का समय है तो पेंटोपरा जोल जो है गैस का दवा साथ में आपको लेना है सुबसाम इसको भी टेबलेट जो है उसको सुबसाम आपको लेना है और साथ ही अगर कान में आपका इसमें मिला हुआ होता है जो कि इचिंग के लिए कान में जैसे किसी भी तरह का इंफेक्शन बगएरा जैसे इस समय में एलर्जी के बज़े से भी कान बहता है कान में दर्द रहता है तो इसमें जो है यह आप मॉन्टी लुकास्ट आप ले सकते हैं अगर कान में खुझलाहट रहता है इचिंग रहता है कान में अगर कुछ डालने का मन करता है जैसे बहुत सारे लोगों को क्या होता है कान में खुझलाहट रहता है जिसके बज़े से कान में कुछ ले करके कान को रब करते रहते हैं तो वह ऐसे नहीं करना है इसे करने से आप एक टाइम इसको इस्तमाल करें बाकिए तीनोध जो हैं फंगल इंट है तो आप फिल से चार-पांस दिन आप दवा इस्तमाल करें पांस दिन के बाद आप कोई भी ड्रॉप इस्तमाल करें क्योंकि ड्रॉप लेने से इस मौसम में कान जो है आपका गीला रहेगा और कान जब गीला रहेगा तो जो समस्या है उसको ठीक होने में प्रब्लम होगा तो इसलिए ड्रॉ कान के लिए देश्च रहे आपके लिए उस ग्रूप का डेसे से माल कर सकते हैं साक्लो बायोटिक आता है वो भी आप इस्तमाल 요 अबकर चाह आagtे हां कि अचोit प्लस्क करके नाम है इसकाा बैट्लो मेंठा सोन डै-प्रोक्िवनेट ये लिगनोकेर hydrochloride neomycin sulfate यह इस तरह का जो composition का drop है वो आपके लिए based रहेगा क्योंकि इसमे लिग्णोकेन बगरा मिला हुआ है तो इससे क्या होगा कि आपका जो problem है जो कान में दर्द रहता है वो भी इससे जो है normal हो जाएगा तो आप drop में जब दिलें तो इस composition का drop आप इस्तमाल करें कान के लिए जो कि आपके लिए based रहेगा क्योंकि इसमें नियोमाइजीन एंटिवाइटिक्स बगरा क्लोट्री माजोल एंटिफंगल बगरा यह सारी चीजे जो है इसमें मिली हुई है तो इसलिए based रहेगा तो इस तरह का drop आपको इस्तमाल में लेना है बाकी मैंने बताए आ इसको खाना है आपको बहुत अच्छा दिजर्ट देखने को मिलेगा एमॉक्सी सिलीन वगरा से ज्यादा एफेक्टिव अभी जैसे बहुत सारा जनरली जो है अगर प्रेक्टिशनर हैं तो आप लोग को समझ में आ रहा होगा तो यह अभी इस समय का जो कान का इंफेक्श अभी बहुत अच्छा काम कर रहा है तो आप इस्तुमाल करें बाकि अगर आपके पास एक इस्ट्रूमेंट भी अगर कान का समस्य को आप जाचना चाहते हैं देखना चाहते हैं सबस्ट रूप से आपको कंफर्म होना है कि पेशेंट कान में क्या प्रॉब्लम है तो एक इ 2-3MP का जो है केमरा लगा हुआ होता है इस तरह का इंस्ट्रूमेंट है 2-3MP का केमरा लगा होता है यहां से यह ऑन होता है और इसको फिर अपने फोन से कनेक्ट करके जब आप कान में डालेंगे तो आप कान का जो है पूरा कंडिशन आपको दिखेगा जखम या फंगल इं आपको पिख रूप से आपको दीखेगा और अगर कोई चीज फस भी गए आपको डाल करके आपको पाश्ट रूप से दिखेगा भी आपके फोन में और आप इसको निकाल सकते हैं तो यही चुछ था अभी जो है कान का समस्या कापी ज्यादा देखा जा रहा है तो यही छोटा सा जानकारी था आप लोगों के लिए उच्टा सा कुछ पुछ मेडिसिन्स जो मैंने आप से शेयर किया बाकि आपका अपना अपना प्रैक्टिस नट अगर आप है तो अपना अपना प्रैक्टिस से आप अलग-अलग तरह के दवाओं को चला सकते हैं लेकिन अभी जो है अगर आप दीजिएगा तो कान में बहुत अच्छा अजित तरह का वीडियो में आप लोग की बीछमेशा से लाता रहता हूं मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में तब तक लिए जय हिम जय भारत बंदे बात रहते हैं